ओम नमो भगवते वासुदेवाय। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को वरुथिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस एकादशी का व्रत रखने वाले भक्त जो पूरे मन से भगवान विष्णु की पूजा आज के दिन करते हैं, उन्हें भगवान की कृपा से सौभाग्य और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन शुभ योग में किए गए शुभ कार्यों का फल कई गुना प्राप्त होता है। एकादशी का उपवास रखने से अगले पिछले सभी जन्मों के पापों से मुक्ति मिलती है और अंत में स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। तो आज की इस वीडियो में आप जानेंगे एकादशी व्रत के बारे में, व्रत किस दिन रखना है, क्योंकि इस बार भी एकादशी की तिथि दो दिन तक रहने वाली है। एकादशी और द्वादशी तिथि कब से कब तक रहेगी, व्रत का पारणा कब करना चाहिए और किन किन विशेष मंत्रों से आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, भगवान को कौन कौन सी पूजन सामग्री जरूर अर्पित करनी चाहिए, कौन सा नैवेद्य अर्पित किया जाता है, जो भक्त इस दिन उपवास रखते हैं वो शाम को किस प्रकार का फलाहार कर सकते हैं। साथ ही आप जानेंगे इस दिन के महत्व के बारे में। इस बार 16 अप्रैल रविवार के दिन वरुथिनी एकादशी है और एकादशी का उपवास इसी दिन रखा जाएगा। उदय तिथि की बात करें या द्वादशी तिथि युक्त एकादशी की अगर बात करें तो 16 अप्रैल रविवार का दिन ही एकादशी के लिए है। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 15 अप्रैल शनिवार की रात आठ बजकर छियालीस मिनट से, जिसकी समाप्ति 16 अप्रैल रविवार की शाम छह बजकर चौदह मिनट पर हो जाएगी। 16 अप्रैल रविवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर नौ मिनट पर, सूर्यास्त का समय शाम छह बजकर चौवालीस मिनट पर रहेगा। राहुकाल रहेगा शाम साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे तक। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 16 अप्रैल रविवार की शाम छह बजकर पंद्रह मिनट से, जिसकी समाप्ति 17 अप्रैल सोमवार की दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट तक हो जाएगी। ऐसे में हरिवासर का समय भी रविवार की रात साढ़े ग्यारह बजे तक समाप्त हो जाएगा। 17 अप्रैल सोमवार को सूर्योदय रहेगा सुबह छह बजकर आठ मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर चौवालीस मिनट और इस दिन भी राहु काल का समय रहेगा सुबह साढ़े सात से लेकर नौ बजे तक। अब जान लीजिए कि व्रत किस समय खोलना है, तो 17 अप्रैल सोमवार को आप व्रत खोल सकते हैं सुबह छह बजकर नौ मिनट से लेकर सात बजकर पच्चीस मिनट तक और नौ बजकर पाँच मिनट से दस बजकर पंद्रह मिनट तक, क्योंकि बीच में राहु काल का समय है। यदि आप इस व्रत का पूर्ण फल प्राप्त करना चाहते हैं तो राहु काल के समय का आपको त्याग करना चाहिए। व्रत खोलने के लिए द्वादशी तिथि का सूर्योदय के बाद का शुरुआत का दो से तीन घंटे का समय सबसे शुभ माना जाता है। मध्याह्न के समय कभी भी व्रत नहीं खोला जाता है। जो भी भक्त इस दिन उपवास रखना चाहते हैं उन्हें सच्चे मन से इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करनी चाहिए और उपवास रखना चाहिए। इसके लिए दशमी तिथि के सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण नहीं किया जाता है। दशमी तिथि को किया गया भोजन शुद्ध सात्विक होना चाहिए। महिलाओं या कन्याओं को सर से स्नान दशमी तिथि के दिन ही कर लेना चाहिए, क्योंकि एकादशी व्रत में सर से स्नान करना वर्जित होता है। फिर एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु के समक्ष बैठकर हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत रखने का संकल्प लिया जाता है। फिर भगवान विष्णु को स्नान कराकर चंदन का तिलक लगाया जाता है, उन्हें वस्त्र रूपी जनेऊ अर्पित किए जाते हैं और साथ ही पीले पुष्पों से भगवान का श्रृंगार किया जाता है, पीले पुष्पों की माला अर्पित की जाती है। धूप दीप जलाकर साथ ही माता लक्ष्मी जी की पूजा भी करनी चाहिए। इस दिन पूजा में अक्षत का प्रयोग नहीं किया जाता है। अक्षत यानी कि चावल। एकादशी के दिन ना तो चावल का प्रयोग भगवान की पूजा में करना चाहिए, ना ही चावल का दान देना चाहिए और घर में भी इस दिन चावल नहीं बनने चाहिए। भगवान विष्णु की पूजा के मंत्र हैं मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनुहरि। इस मंत्र का जाप करने से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है, घर में सुख समृद्धि आती है और कोई भी काम बिना किसी बाधा के पूरा हो जाता है। भगवान विष्णु के पंचरूप मंत्र का भी आज के दिन जप करना चाहिए। ये मंत्र हैं ओम अंग वासुदेवाय नमः, ओम आंग संकर्षणाय नमः, ओम अंग प्रद्युम्नाय नमः, ओम अह अनिरुद्धाय नमः और ओम नारायणाय नमः। इन मंत्रों का आप सच्चे मन से जाप करें और आपकी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए यदि प्रार्थना करते हैं तो भगवान की कृपा से सारी मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। साथ ही ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी कृपा पाने के लिए भी करना चाहिए। बिना तुलसी जी की पूजा के आज की पूजा अधूरी होती है, तो माँ तुलसी जी की पूजा करते समय यानी कि तुलसी जी के पौधे में दीपक जलाते समय इस मंत्र का जाप करना चाहिए। वृंदा वृंदावनी विश्व पूजिता विश्व पावनी पुष्प सारा नंदनीय तुलसी कृष्ण जीवनी एतना मांस्टक चैव स्तोत्रम नामार्थम संयुतम यह पठेत ताम च संपूज्यम सौश्रमेघ फलम लभेत। माँ तुलसी जी में आज के दिन जल अर्पित नहीं किया जाता है। रविवार का भी दिन है और एकादशी का भी दिन है। एकादशी के दिन तुलसी जी को बिना स्पर्श किए ही सुबह और शाम दीपक जलाना चाहिए। दशमी तिथि को तुलसी पत्र तोड़ते समय हाथ जोड़कर तुलसी माता को प्रणाम करके इन मंत्रों में से किसी एक मंत्र का जाप करना चाहिए। ओम सुभद्राय नमः या ओम सुप्रभाय नमः या फिर मातस तुलसी गोविंद हृदयानंद कारिणी नारायणस्य पूजार्थम चिनोमी त्वाम नमोस्तुते। इन तीन मंत्रों में से किसी भी एक मंत्र का जाप करते हुए आपको तुलसी पत्र तोड़कर रख लेने चाहिए। तुलसी पत्र को तोड़ते समय आपको ध्यान रखना है, नाखून से नोचकर या पूरी तरह से तुलसी जी का पौधा हिलाकर कभी भी तुलसी पत्र नहीं तोड़े जाते हैं। और एकादशी और द्वादशी तिथि के दिन भगवान को आप जो भी भोग लगाएं उनमें इन तुलसी पत्रों का प्रयोग बहुत ज़्यादा अनिवार्य होता है, क्योंकि इनके बिना भगवान अपना भोग स्वीकार नहीं करते हैं। इन मंत्रों के जाप के साथ ही आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम श्री विष्णवे नमः या हरे कृष्णा मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। अगर आपके घर में लड्डू गोपाल जी हैं और आपने एकादशी का उपवास रखा है या आपके घर में एकादशी व्रत के नियमों का पालन किया जाता हो, तो आज के दिन लड्डू गोपाल जी को भी चावल या चावल से बनी किसी भी वस्तु का भोग नहीं लगाना चाहिए।
इसके साथ ही व्रत की कथा पढ़ने और सुनने के बाद सबसे अंत में विष्णु चालीसा का पाठ किया जाता है। ग्यारस माता की कथा भी आपको एकादशी और द्वादशी तिथि के दिन सुननी चाहिए। किसी भी व्रत के दिन मंदिर में कुछ ना कुछ दक्षिणा भी चढ़ाई जाती है ताकि आप उसका दान व्रत के दिन कर सकें और किसी योग्य व्यक्ति को इसका दान दे सकें। ऐसा करने से भी भगवान की कृपा प्राप्त होती है। सबसे अंत में आरती करके फिर भगवान को भोग लगाया जाता है। भोग में आज के दिन आप केवल मौसमी फलों का या फलों के जूस का या फिर ड्राई फ्रूट्स का भोग भगवान को अर्पित कर सकते हैं। व्रत रखने वाले भक्तों को आज के दिन शहद का सेवन नहीं करना चाहिए, किसी भी प्रकार के अन्न का या नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। दिन भर उपवास रखकर शाम के समय एक बार फिर से साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके भगवान की पूजा अर्चना करें। इसी प्रकार भगवान को भोग लगाएं और प्रसाद रूप में आपने जिन भी फलों का भोग भगवान को अर्पित किया हुआ है, जैसे कि मौसमी फलों में आजकल आप आम, अंगूर, केला, पपीता, इनका भोग लगा सकते हैं और उसी को प्रसाद रूप में आप खुद भी ग्रहण कर सकते हैं। फलों के अलावा आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन कर सकते हैं, फलों के रस का सेवन आप कर सकते हैं। फिर अगले दिन व्रत का पारणा शुभ मुहूर्त में किया जाता है। उससे पहले आपको भगवान की पूजा अर्चना करनी चाहिए। दान में दी जाने वाली सभी सामग्रियों की पूजा करके फिर किसी योग्य व्यक्ति को उसका दान देना चाहिए। क्योंकि इस बार रविवार के दिन एकादशी है और द्वादशी तिथि है सोमवार के दिन, ऐसे में हो सकता है कि बहुत से भक्त सोमवार का भी उपवास रखते हो और एकादशी का भी उपवास आपने रखा हो। सोमवार के दिन भगवान शिव की कृपा पाने के लिए सोमवार का व्रत रखा जाता है और इस बार प्रदोष व्रत भी सोमवार के दिन ही है। तो ऐसे में यदि आप सोमवार के दिन व्रत रखना चाहते हैं तो व्रत का पारणा करते समय आपको केवल तुलसी पत्र का और फलों का ही सेवन द्वादशी तिथि को शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। पारणा करने के बाद आपको किसी दूसरे व्रत का संकल्प लेकर दूसरे व्रत की पूजा करनी चाहिए। फिर सोमवार व्रत का या प्रदोष व्रत का जो भी नियम है उसका पालन करते हुए दिन भर आपको भगवान का ध्यान करना चाहिए और शाम को प्रदोष व्रत में या फिर सोमवार के व्रत में आपने जिस तरह के भी भोजन का संकल्प लिया है उसी तरह का भोजन या फलाहार आपको करना चाहिए। इस प्रकार से आपका व्रत पूर्ण हो जाता है। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा।